बुली ट्रेंग के लिए हम ये slap tracks का इस्तमाल होते हुए नजर आ रहा है लेकिन कई जोगों पर basalt या पत्थर वाले tracks पर भी train चलती है तो हम slap पे करचा क्यों कर रहे हैं? पहली बात slap track का maintenance बहुत कम होता है बलास track के उपर बहुत heavily maintenance time-to-time करना पड़ता है इसके साथ साथ slap track के उपर vibration होती है कम लंबे समय के इसाब से ये सस्ता पड़ता है maintenance, replacement के इसाब से देखा जाए तो और better management भी tracks का यहाँ पर किया जा सकता है कई दूसरे systems जो लगते है उसके इसाब से और इसलिए ये bullet train के लिए इस्तमाल हो रहे है slap systems जो आज के date के लिए modern standards है सब्सक्राइब करो